मानिग इस्टुडेंट तो आए देखते हैं क्लास एट का जो बचे हुआ पार्ट खोस को क्या कौन सा लेशन है क्लेशन सेवन एवरेड़ेड़ेश तो अभी दाखाव लोगों ने तीन हीरोस के पारे में जाना था दा पीक आउप डाक्टर दा नोट वर्दी सिंगर और दा स्विकलाइट कंडिशन अप दा लेंड हिलिवड इन गार्बेज बेंस अवर प्लोट इस्ट्रीट लाइट नेवर वर्कट दा लेंवास फूल उप फोट लेस तो यहां पर बताया जा रहा है कि जो राजकुमार सर्मा मुंबई का एक वासाई जहां वहां रहते थे वहां चलाक रहा था गली में लाइटे कभी नहीं जलती थी गली में गढ़्डे ही गढ़्डे थे तो राजकुमार सर्मा के बारे में बता रहे हैं है ना यहां पर क्या बता रहा है जा रहा है आगे कि एक ती सर्मा ने मुंबई नगर पलिका के संदर्यकरण कार्यकरण जो 39 स्थान प्रबंद कहलाता था के बार में पढ़ा जो गलीयों या कलोनियों के सभी रह पासियों से अपेक्छा रखता था कि वहां अपने गिले या सुखे कुड़ के परकट अलाग रखे आगे क्या पता है रहा है कि वाइल वेट गर्वेज वास तर्ने इंट पंपोस्ट टुक्रव प्लांट्स, कि वयडर बुकुर्डे की बडी वरत लुकुर्य। रहर है। टुकावस उते के फर मुनिकाट और कि जित अएलशी प्लाम। सर्मा implemented the program in his street with 600 odd residents today his green and lovely-ley is a model project that attracts urban experts from around the world सर्मा has also helped residents of many other areas in the city to start similar program तो इसके बाद क्या बोला जा रहा है कि उसी समय पर गिले कुडे करकाट को पौधों की वृद्धी के लिए खाद में बदल दिया जाता था सुखे कच्रों को उठा कर ले जाने के लिए भाड़े ता कुरा करकाट चुनने वाले रखे गए थे इसके बदले में नगर पाली का गलियां की समस्याओं को प्रात्मिक्ता देते थे सर्मा ने अलग अवासों के साथ अपनी गली में इस कार्यकरम को खत्यार बनाया आज उनके हरी भरी और सुंदर गली एक अधार से कल्पना है जो संसार वर के सहरी विसे सग्यों को अगर्शित करती है सर्मा ने सहर के कई अन्या हिस्सों के अवासिय भागों में ठीक इसी प्रकार के कार्यकरम सुरुवात करने में सहयोग दिया था तो आप ने देखा इस्ट्रेंट की जो राजकुमार सर्मा है उन्हों वह स्वक्षाता के पढ़ी काफी जागरूख है आप सभी को व्यू ऐसी रहना चाहिए अपने घर क्यास पास क्यों जो एरिया है उसको स्वक्षा रखना चाहिए आगे दिखते हैं तो लाइफसेवर में तलब होता है एक जीवन दाता है ना तो आम्राबेरी ए फोटी यार ओल्ड तमीन नाटू बिडी वरकर वास एट हॉन कोगिंग वें सी हैड़ा एड़ा डिफेंटिंग साउट सी रन आउंट तो हैंड देट पार्ट अब अबेक्मेंट ओन वीच वास बिल्ड ओन हैंट कोलॉप्ट कोलॉप्ट कोवरिंग दा रेंट रेक्ट बिलो में ते हूज पांट अब मॉट एड़ा डेप्रीज जस्ट देंशी हैड़ा एड़ा ड्रें विशर आम्राबेरी तमीन नाटू के एक ठाइसवर से बिली कार्या करता घर पर खाना पका रही थी जब उसने एक बहरा कर देने वादी तेज अबास वरी वह बहार दावडी पता लगाने के लिए कि बांध का हिस्सा जहां पर उसकी जोपड़ी थी धाग या रेल की पट्रिया मिट्टी के विशाल के लिए और मल किलोमेटर सावे इन फ्यू मिनट्स इट वूड इसमाज इन्टू दा लैंड श्रेट इसका मतलब था यात्री रियल गाड़ी दो किलोमेटर दूर इस्थी त्री स्टेशन से छूट चुकी थी कूछ ही मिन्टों में वह मिट्टी के धेर से टकरा जाएगी है ना तो क्या होगा आमला इस्टार्टर रुनिंग ओन दा एंबेक्ट में तूर्ड दा रैंग देन इस्क्रेंबलिक दाउन अमधी पाथवे ओन दा ट्रेक सदा गंटीन टूर्टी शी वास वेरिंग ए रेट सारी तो आगे क्या पता रहा है कि आमला ने बान पर बने धलां से रेल गाड़ी की और दाणना सुरू किया है ना फिर कटनाई से किचण भरे रास्ते से उतार कर रेल की पट्री पर वह लगया तार दाणती रही भाग या वास उसने लाज साड़ी पहां रगे थी उसने उसका पल्लू उठाया और दाणते हुए उससे लहर आने लगी जब इंजन को पयोग किया और रेल रोग दी है ना देर वासिक सर्व अहीट सेज ड्राइवर भी प्रभाकर सो दा लैंड स्राइड वास वास वाजन विजिबल है इट नॉट बिन दा अमला वार्निंग मैने पिपल सूट हैव देट आइम हैपी आवास एबल तो प्रेवेंट चालाग भी प्रभाकर ने कहा वहाँ आगे गुमावतार मोड था इसलिए लैंड स्लाइड नहीं दीख रहा था क्या आमला की चेताउनी के कारण बहुत से लोग मरने से नहीं बज़ गया थे है ना तो आमला कहती है मैं बहुत कोश हूँ मैं एक दुरघटना को रोपने मे सपल हुई उसे उसके सहास्वा सासिक कारिया के लिए गल्पना चाओना प्रूसकार दिये गया तो इस्टुटेंट आपने देखा कि आमला मेरी जो आमला है है ना वो अपने सोजबूत से बहुत से लोगों का जान बचाने में काम्याब रही तो आई होब आप इस लेशन स आपने बहुत को सिख्यों गए श्टुटेंट थैंक यू बेरी मुच